सुहेग आज आज हम दिखाने वाले हैं अपने गाउं का एक छोटा सा पहार ये तो पहार तो नहीं है लेकिन हम लोग के लिए ये पहार हैं तो इस ब्लोग में आप सुरु से अंतक बने रहे हैं और चलिए हम आपको दिखाते हैं अपने गाउं का छोटा सा पहार चलिए चल कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि आपके सामने पाहार दिख रहा है तो यह भूत ही मज़ड़ पहाड और चलिए हमारे ब्लॉग में बने रहे और हम आप लोग को दिखाते हैं एक पहाड का खुबसूरत नजारा तो चलिए बिना टाइम वेस्ट की हम आप लोग को दिखाते हैं सट 으र इस वीडियों के रहे हैं और लोग को दिखाते हैं कितना खुबसूरत नाजारा दीखाई दे रहा है हैं जाए तो चलिए पहाड को हमů आपको चारु तरफ से कंदा है और यहां से क्या का दिखता है और यहां खेट कप पिछे दिखाए दे रहा हुआ क्या हर्यादिया यहां पर पहाड़ पसे इतना सुंदर गाउं दिखाए ज़रा है आप सूप भी नजी सकते हैं गीन आप से रिक्वेस्ट है कि आप सक्राइब किजिए अपने गाउँ का इक से एक बढ़का चीज आपसे दिखाने वाले हैं इस चानल को सब्सक्राइब करके पर नुद आज़ें लीडियों लुद देना फिर्ची दिर्ची का इसा है तो जाए इस डूमियंट देना बताना इस पिछी का दिर्ची का इसा है इस वीडियो में बहुत मज़दार धमातिदार आपको दिखाने वाले हैं जैसे कि आप मेरे पिछे देखी सकते हैं यह रहा मेरे गाउं का खेड तो देखिए हमारे गाउं का खुबसूरत नजाए आप सरी का प्यार दुला रहा इस गाउं में सबसे बड़ा मेरा हिंवर होगा तो तो आज के बीडियो में अगले वीडियो में हम आपको दिखाने वाले अपने विहार के अपने गाउं के भावती खेमस मंदिर को देखने के लिए सबसे पहले आप हमारे जान को सब्सक्राइ करें और हम लोग को बताएं कि ए ब्लोग में आप लोग को देखकर कैसा लगा और इसके बाद हम आप लोग को दिखाने वाले हैं माता रानी का मंदिर तो बने रहा हमारे चैनल के माध्यम से और हम आप लोग को दिखाते हैं इसके अगले ब्लोग में माता रानी का मंदिर तब तक लिए बाई